नमस्ते, मैं हूं शशि हरमुख और आप सबका इस चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम अपने एक व्यूअर का डाउट क्लियर करेंगे। ये डाउट नहीं है, इनका एक कमेंट था। इनका नाम है रवि कुमार। इन्होंने लिखा है, ऐसा कुछ नहीं है, वैसे भी किसे परमात्मा की प्राप्ति हो रही है। इनका कमेंट आ, मेरा मैंने एक शॉर्ट्स डाला था जिसमें बताया था कि जब आप पास्ट लाइफ रिग्रेशन या धर्म के नाम पर किए जाने वाले बहुत सारे भ्रम में फंस के रह जाते हैं ना, तो आपको एक्चुअली में परमात्मा की प्राप्ति नहीं हो पाती है, क्योंकि आप सही दिशा में तो जा ही नहीं रहे हो, उस दिशा की तरफ आपका ध्यान ही नहीं है। तो इसी वीडियो में इन्होंने कमेंट किया था कि ऐसा कुछ नहीं है, वैसे भी किसी परमात्मा की प्राप्ति हो रही है, और मैंने रिप्लाई भी किया था जो बंधन मुक्त हो रहे हैं उनको। लेकिन मुझे लगता है कि इनके साथ साथ बहुत सारे और भी लोगों का ऐसा प्रश्न रहता है कि कैसे मान ले कि भगवान हैं, है तो दिखाई क्यों नहीं देते, और किसे पता है, क्या प्रूफ है, प्रमाण दो इसका। ऐसा अक्सर ये बात आती है। और जो भगवान में विश्वास नहीं रखते वो बोलते हैं कि ये सब चीज़ ब्रेन वॉशिंग है, आपको नहीं पता, आप एक कल्पना में जी रहे हो। और मुझे एक दो बार ऐसे कमेंट आए हैं कि वो सब तो ठीक है, लेकिन आप भगवान को क्यों उससे जोड़ती हैं अपनी लाइफ से, वगैरह वगैरह चीज़ें, ऐसे कमेंट आते रहते हैं। तो मैंने ये कमेंट आज लिया है ताकि मैं इसी के बारे में बात कर सकूँ और आपको कुछ बता सकूँ, अपने अनुभव बता सकूँ। तो रवि कुमार जी और बाकी व्यूअर्स को मैं ये बताना चाहती हूँ कि आप सभी भगवान के पास आ, सामने खड़े नहीं हो सकते। सभी मनुष्य भगवान के दर्शन नहीं कर सकते, ईश्वर प्राप्ति नहीं कर सकते। सभी मनुष्यों को ऐसा सौभाग्य प्राप्त नहीं है, ठीक है। ये बिल्कुल राष्ट्रपति राष्ट्रपति के जैसा है। हमारे भारत देश के जो प्रेसिडेंट है ना, सब जाके तो उनसे हाथ नहीं मिला सकते, उनके सामने खड़े नहीं हो सकते, है ना। तो उनको आप कैसे जानते हो, वो एग्जिस्ट करते हैं ये आप कैसे जानते हो? आपने न्यूज़पेपर में देखा है, उनकी फ़ोटो देखी है, आपने उनके बारे में बात करते हुए लोगों को सुना है, आपने टीवी पे उनका इंटरव्यू देखा है, आपने प्रिंट मीडिया में देखा है आ, और सोशल मीडिया में देखा है कि हाँ भाई ये हमारे राष्ट्रपति हैं, ये प्रेसिडेंट यहाँ पे ऐसा इंटरव्यू दे रहे हैं, ये ऐसे दिखते हैं, इनका ये नाम है, आप ऐसे देखते हो, आमने सामने आपने नहीं देखा है। तो प्रेसिडेंट ये हैं, इसे जानने का जो माध्यम है ये आपका सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, ये सब चीज़ है। वैसे ही ईश्वर को जानने का माध्यम हमारे ऋषि हैं। ईश्वर की प्राप्ति जिस मनुष्य को हुई है ना, उसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक दूसरे मनुष्यों के लिए वो ड्रॉबैक है कि वो प्रमाण नहीं दे सकते कि हाँ मैंने ईश्वर को देखा है। वो प्रमाण नहीं दे सकते, वो फोटो खींच के आपके पास ला नहीं सकते, दिखा नहीं सकते, है ना। और मुझे ये बात, बाकी लोगों को ये बात बहुत बुरी लगती है कि भाई प्रमाण दो, लेकिन मुझे ये बात बहुत अच्छी लगती है। भाई अगर सभी को ईश्वर दिखने लग गए तो फिर साधना कौन करेगा, साधना की ज़रूरत क्या होगी, शुद्धि कौन करेगा, ठीक है। मनुष्य को तो बड़ी तपस्या, साधना और शुद्धि से गुजरना होता है ना, तब जाके वो भगवान के दर्शन कर पाएंगे, भगवान को देख पाएंगे। बिल्कुल वैसे ही जैसे आप प्रेसिडेंट के सामने खड़े होने के लिए आपको बहुत बड़ी कोई वीरता का या साहस का कार्य करना होगा, तभी तो आपको राष्ट्रपति के हाथों से पुरस्कार देने के लिए, सम्मानित करने के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार से जब आप साधना करते हो, गहन अध्ययन करते हो, आध्यात्म के उच्चतम स्तर तक पहुँचते हो और आपके अंदर जब निर्बीज समाधि आती है, विदाउट डिजायर, विदाउट डिज़ायर वाली जो परिस्थिति है ये आपके अंदर आती है, और डिवॉइड ऑफ डिज़ायर्स भी बोलते हैं, है ना, बिना बीज के ये जो समाधि आपके अंदर आती है, ये अवस्था जब आपके अंदर आती है तब जाके आपको ईश्वर का दर्शन होता है। अब जिन्होंने ईश्वर के दर्शन किए ना, जिन ऋषियों ने, वो आपके सामने फोटो खींच के नहीं ला सकते, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो उन्होंने मार्ग बताया कि मैं इस इस मार्ग पे चला हूँ तो जाके मुझे ईश्वर का दर्शन हुआ है। तो उस मार्ग पे यदि आप भी चलेंगे तो आपको भी दर्शन होगा, आपको भी परमात्मा की प्राप्ति होगी, ठीक है। तो वो मार्ग जो है ना, अलग-अलग ऋषियों ने, अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग प्रकार के मार्गों से चलकर अध्यात्म के उच्चतम स्तर तक पहुंचे और shivdarshan किया, Ishwar Darshan किया। तो वो अलग-अलग मार्ग बता रहे हैं, हर ऋषि का मार्ग अलग है। आपको जो भी प्रिय लगता हो आप वो मार्ग पकड़ लीजिए, उनके मार्गों पे चलते चलते हुए जैसे वो एक दिन ईश्वर दर्शन तक पहुंचे हैं, परमात्मा प्राप्ति तक पहुंचे हैं, वैसे ही आप भी पहुंच जाओगे, ठीक है। अब ऋषि ना बार-बार इसका एग्जाम्पल दे रहे हैं या सबूत दे रहे हैं, आप बोल सकते हो, या वो बार-बार बोल रहे हैं, पर मनुष्य है कि उस पर ध्यान नहीं देता। देखिए मैं आपको बता रही हूँ, ये है हमारे संत हुए, ये बहुत अच्छे संत हुए हमारे आ, कोलकाता में, रामकृष्ण परमहंस जी, ठीक है। ये पुजारी थे एक काली माता के मंदिर के, और इन्होंने काली माता को प्रसन्न करने के लिए बहुत सारी साधनाएं की, अलग-अलग मार्गों पे चले, है ना, बहुत सारा ट्राई किया। और जब ये बहुत ज़्यादा त्रस्त हो गए थे कि अब तो मेरी माँ से मुलाकात ही नहीं होगी, तो मेरे इस जीवन का मतलब ही क्या है, ऐसा सोच के ना वो जो माता के मंदिर में जो खड़ग, ये आप इमेज में जो खड़ग देख रहे हो ना, ये माता का शस्त्र है, ये उठा लेते हैं और अपनी गर्दन काटने वाले रहते हैं। तो उसी समय उनको माता का झलक दिख जाता है और वो आके रोक लेती हैं इनको। ये ऐसा बता रहे हैं। अब इसका चित्रण ये सिर्फ बताएंगे, ये आपको पता नहीं चलेगा, वो आपको दिखा नहीं सकते। तो ये ऐसा बार-बार बता रहे हैं। इन्होंने काली माता का दर्शन किया था, ठीक है, इनकी पूरी दिन रा-, दिन रात पूरा जीवन काली माता की संगति में गुजरा। और एक और अभी हमारे एक स्वामी हैं, स्वामी सॉरी क्या नाम है उनका, ओम स्वामी जी, उन्होंने भी माँ, माँ काली के दर्शन किए हैं, उन्होंने भी अपने वीडियोस में बताया है। ये देख लिए उन, उनका फ़ोटो, और उनकी आ, ओम स्वामी नाम से ही उनका यूट्यूब का चैनल है, आप उसको भी देखिए, ठीक है। अब देखिए ये है महर्षि पाणिनि, ठीक है, इनको फादर ऑफ लिंग्विस्टिक कहा जाता है। ये संस्कृत व्याकरण के रचयिता हैं। एक्चुअली में इनके पहले भी संस्कृत व्याकरण बन चुका था, कई विद्वानों ने बना लिया था, लेकिन उसको ऑर्गेनाइज तरीके से प्रेजेंट करने के लिए, फॉर्मूला की तरह प्रेजेंट करने के लिए इनका कार्य बहुत सराहा जाता है, बहुत अच्छा कार्य इन्होंने किया। तो इनकी कहानी में ये आता है, अगर आप गूगल में सर्च करेंगे तो ऐसा सुनने में आता है, लीजेंड जिसको बोलते हैं, कि ये ना आ, अपने कार्य को, संस्कृत के व्याकरण को बहुत अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज करने के लिए स्ट्रगल कर रहे थे, संघर्ष कर रहे थे, वो कार्य पूरा नहीं हो पा रहा था। तो ये अपने गुरु के पास जाते हैं, महर्षि पाणिनि, और, और भी बहुत सारे अलग-अलग गुरुओं के पास जाते हैं सहायता के लिए, और कोई उनकी सहायता नहीं कर पाता। तो किन्हीं गुरुओं ने इनको सलाह दी, किसी गुरु ने इनको सलाह दी कि आप महादेव की आराधना कीजिए, तपस्या कीजिए, महादेव प्रसन्न होकर आपकी सहायता करेंगे। तो महर्षि पाणिनि ने तपस्या की महादेव की, भगवान प्रकट हुए और भगवान ने प्रकट होकर डमरू उठाया और डमरू हिलाते हुए उन्होंने नृत्य करना चालू कर दिया। तो भगवान शिव डांस करते रहे और उन्होंने चौदह बार ऐसे ऐसे डमरू को हिलाया।
जब उन्होंने डमरू को हिलाया और जो साउंड पैदा हुआ उस डमरू के ऐसे से बजाने से, उस साउंड को महर्षि पाणिनि ने नोट कर लिया। वो चौदह बार जो है भगवान शिव ने अपनी डमरू बजाई, वो चौदह जो चौदह जो स्वर निकले उसको महर्षि पाणिनि ने बेस बनाया अपने संस्कृत व्याकरण को ऑर्गेनाइज करने के लिए, कोडिंग करने के लिए, और उसे माहेश्वर सूत्र का नाम दिया। ठीक है, उसे माहेश्वर सूत्र कहा जाता है। आप इसको पढ़ के देखो, डमरू की आवाज़ जैसा साउंड करेगा, आ ई ओणा ऐसे ऐसे करके आप पढ़ के देखो, है ना। तो महर्षि पाणिनि भी बता रहे हैं ईश्वर के दर्शन किए उन्होंने, वो भी बता रहे हैं, ठीक है। तो और हमारे प्रेमानंद महाराज जी तो हैं ही, जिन्होंने राधा के दर्शन किए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ना संत आपको बताते हैं, संत आपको अपने अपनी अपने दिमाग से इमेज निकाल के नहीं दिखा सकते, लेकिन वो आपको बताते हैं कि आप अगर ऐसे ऐसे चलोगे तो आपको भी दर्शन होगा, आपको भी प्रभु प्रेम मिलेगा, प्रभु से मिलन होगा आपका भी, ठीक है, परमात्मा प्राप्ति होगी। और इसके आगे ही मैं आपको अपनी साधना का अनुभव बताती हूँ। जब मैंने एस्ट्रल ट्रैवल वाला एक्सपीरियंस किया था, उस समय मुझे you know Shiv के जगत पिता होने का आभास हुआ था, शिव ब्रह्मा के ब्रह्मांड रचयिता होने का आभास हुआ था। देखिए, जो नास्तिक होते हैं ना, जिन्हें ईश्वर पे भरोसा नहीं होता, वो अक्सर ये तर्क देते हैं कि प्रूफ, मतलब वो ऐसा डिमांड करते हैं कि चलो ठीक है, साबित करिए कि ईश्वर हैं। तो बाकी लोग जो भक्त लोग हैं या जो ईश्वर पर विश्वास रखते हैं, वो ऐसा तर्क देते हैं कि देखो ये बिल्डिंग बनी है ना, तो इसको बनाने के लिए कोई कंस्ट्रक्टर होगा, कोई कॉन्ट्रैक्टर होगा, किसी ने तो ईंट पत्थर जोड़े हैं तभी तो ये बिल्डिंग बनी है, तो जैसे ये संसार बना है तो किसी न किसी ने तो इसे बनाया होगा। ऐसा टाइप का खोखला तर्क मानती हूँ मैं इसको। ये ये कोई बहुत स्ट्रॉन्ग तर्क नहीं है, क्योंकि मनुष्य बिल्डिंग को अपनी आंखों के सामने बनते हुए देखता है, लेकिन भगवान को, संसार को बनाते हुए मनुष्य ने नहीं देखा है। तो उसको जो भगवान पर यकीन नहीं करते उनको ये बात हजम नहीं होती, पचती नहीं है। और मैं तो कहती हूँ कि ऐसा जो लोग ईश्वर पे विश्वास रखते हैं उनको ऐसा खोखला तर्क देना भी नहीं चाहिए, ये फालतू की बात है, नहीं, ये तर्क सही नहीं है। तो इसलिए आ, मुझे, मैं अपने एक्सपीरियंस से बताना चाहती हूँ कि कब मुझे लगा कि शिव सत्य हैं। शिव के सत्य होने का आभास मुझे बहुत पहले से था, लेकिन Ishwar Darshan, shivdarshan या परमात्मा प्राप्ति का अनुभव मैं आपको बताना चाहती हूँ। जब मुझे ये अनुभव हुआ था, वो साल 2020 मई जून जुलाई का समय था। मैं उस अनुभवों से गुजरने के बाद उसे भूलना नहीं चाहती थी कभी। बार बार वो मेरे मन मस्तिष्क में वो बात छाई रहती थी, तो मैंने उसे नोट कर लिया, लिख लिया था, और जो लिखा था वो मैं आपके सामने पढ़ने जा रही हूँ, ठीक है। ये सब करने के पीछे मेरा उद्देश्य ये है कि जिनको लगता है कि ईश्वर नहीं है वो थोड़ी साधना के लिए प्रेरित हों ताकि वो ईश्वर से मिल सकें, और जिनको लगता है कि परमात्मा की प्राप्ति कैसे होगी उन्हें भी इस बात से कोई प्रेरणा मिले जो मैं बताने वाली हूँ। और अगर आपका जीवन एकदम अच्छा चल रहा है, मस्त चल रहा है, कोई दुख नहीं है, बढ़िया सब चीज़ है, तो आपको अध्यात्म में या फिर ईश्वर प्राप्ति में, ध्यान में, इन सब में आने की कोई आवश्यकता नहीं है।
अध्यात्म या ईश्वर उनके लिए हैं जो बहुत दुखों से घिरे हुए हैं और जिनको अपने जीवन में बहुत सारे उठ रहे प्रश्नों के उत्तर चाहिए, उनके लिए हैं। लेकिन जो अपने जीवन में बढ़िया मगन है, मस्त हैं, उनको कोई आवश्यकता नहीं अध्यात्म के अध्यात्म में आने की। और सनातन सनातन धर्म इस प्रकार की कोई ज़बरदस्ती नहीं करता है किसी के साथ, ठीक है। तो आप रिलैक्स होइए, जो ईश्वर पे विश्वास नहीं करते वो बिल्कुल रिलैक्स रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब मैं अपना जो लिखी हूँ, अपना एक्सपीरियंस, वो मैं आपको पढ़कर सुना रही हूँ। जब मैं आठ साल की थी तो मुझे Krishna के सत्य होने का आभास हुआ था। तब से मैं श्री Krishna से अनगिनत प्रश्न पूछा करती थी और उन्होंने जो उत्तर दिया उससे मैं जीवन को समझने लगी। सबसे पहले Krishna के सत्य होने का आभास हुआ था मुझे। Krishna की संगति के कारण मेरे व्यवहार में परिवर्तन होने लगा था। मेरे विचार और मेरा संसार के लिए दृष्टिकोण सब कुछ बदलने लगा था। इसलिए ना तो मेरे मित्र बनते थे और ना ही परिवार में किसी से मेरी विचारधारा मिलती थी। यह संघर्ष मेरे साथ प्रतिदिन होता था। जैसे जैसे मैं बड़ी होती गई मेरा यह संघर्ष बढ़ता गया। मैं अपने जीवन, पिता, परिवार और समाज से बहुत दुखी थी, क्योंकि मैं बहुत सामाजिक जो ढर्रे हैं ना उसके खिलाफ बहुत विद्रोही स्वभाव रखती थी। मुझे वो ढर्रा पसंद नहीं आता था जो सामाजिक चलन है कि आपका इस उम्र में ये होगा, इस उम्र में ये होगा, इस उम्र में ये होगा और आप आप एक पर्टिकुलर तरीके से ही जियोगे। ये जो ये जो जेल है ना, ये मुझे पसंद नहीं थी कभी भी। आ, मैं अपने जीवन, पिता, परिवार और समाज से बहुत दुखी थी। कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि सही क्या है और गलत क्या। जितना परिवार की सुनती थी उतना ही और दुखी हो जाती थी। चारों ओर से निराश होने के बाद साल 2012-14 के बीच एक दिन मैंने शिव से कहा कि आज से आप मेरे पिता हैं। मैंने शिव को पिता मान लिया था क्योंकि मुझे अपने पिता के प्यार की कमी लगती थी। अब से मैं सिर्फ आपकी सुनूंगी, आप ही मुझे सही और गलत का ज्ञान दे सकते हैं। उस दिन से मैंने खुद को शिव को सौंप दिया। उन्होंने मुझसे जो कहा वह मैं करते चली गई। चलते चलते आठ साल बाद मई 2020 में shivdarshan तक पहुंच गई। shivdarshan से पहले तक मैं यह नहीं जानती थी कि जो कुछ भी मैं सीख रही हूँ वह आध्यात्मिक ज्ञान है और shivdarshan भी किया जा सकता है। मैं किसी भी जीवित गुरु के संपर्क में नहीं थी, ना मैंने किसी भी शास्त्र का अध्ययन किया था। 2020 सितंबर तक कुछ भी नहीं पढ़ा था, किसी किसी शास्त्र को नहीं पढ़ा था, किसी गुरु को नहीं सुना था। पूजा पाठ पूजा पाठ भजन सत्संग में भी कोई विशेष रुचि नहीं थी, न ही कुंडलिनी, सात चक्र, समाधि, मोक्ष, मुक्ति जैसे किसी भी आध्यात्मिक विषयों के बारे में जानती थी। मुझे बस इतना पता था कि मेरे जीवन में सिर्फ कान्हा हैं, पिताजी शिव हैं और मैं। इसलिए मुझे लगता था कि अध्यात्म तो खुद के जीवन से सीखा जाता है, इस इसे कहीं नहीं पढ़ाया जाता, इसकी कोई यूनिवर्सिटी नहीं होती, कोई सिलेबस नहीं होता। इसलिए जब कान्हा ने आज्ञा चक्र पर उभर कर कहा, मतलब ये मई 2020 में जब मेरा कुंडलिनी जागरण वाला अनुभव हो रहा था, तो उस समय कान्हा ने आज्ञा चक्र पर उभर कर कहा था कि तुम्हें अध्यात्म पढ़ाना है सबको। तो मैंने अपने अनुभवों के आधार पर सिलेबस बनाना शुरू किया। सितंबर 2020 एंडिंग एंडिंग में मैंने अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया था। इसके बाद मैंने भगवत गीता, उसके बाद चालू किया पढ़ना, भगवत गीता, पतंजलि योग सूत्र, स्वामी विवेकानंद और उनके गुरु रामकृष्ण के बारे में, उसके बाद शिव संहिता, घेरंड संहिता, कठ उपनिषद, श्वेता श्वेताश्वर, मुंडक, ये सारे उपनिषद पढ़े, रिभु गीता, अष्टावक्र गीता, हठ योग प्रदीपिका, शिव सूत्र, विज्ञान भैरव तंत्र, षट चक्र निरूपणम, इन सारे चीज़ों को पढ़ा और इसके बाद समझ में आया कि सनातन धर्म में ईश्वर प्राप्ति या कुंडलिनी जागरण के जागरण के अनगिनत मार्ग, विधियां और साधनाएं हैं। एक साधक अपनी स्वेच्छा से किसी भी मार्ग का चयन करके ईश्वर प्राप्ति तक पहुंच सकता है। मैं बचपन से भक्ति मार्ग में थी। साल 2020 में मैंने ध्यान करना शुरू किया था। आ, मेरा ध्यान करने का कोई समय तय नहीं होता था। मैं दिन में कभी भी ध्यान करती थी, कभी मैं दिन में 10 मिनट, कभी 30 मिनट ध्यान करती थी, तो कभी दिन में दो दो मिनट के 5-6 बार भी ध्यान कर लेती थी। मैं ध्यान में शून्य में जाने लगी थी। शून्य को मैं शुरू में ब्लैक कहती थी। मतलब शून्य में जाने का अर्थ है कि आप टाइम का भूल जाते हो, आप समय भूल जाते हो, आप किसी आप श्वासों पर ध्यान केंद्रित किए हो वो भूल जाते हो, आप इस अवस्था में बैठे हो वो भी भूल जाते हो, आप बस सांस लेते रहते हो, लेकिन आपको अपने आसपास या अंदरूनी किसी भी चीज़ का ध्यान नहीं रहता। आप बस गुम हो जाते हो, ब्लैंक शून्य में, बस सांस ले रहे हो बस, और कोई चीज़ नहीं चलती है। मैं इस वक्त ध्यान कर रही हूँ ये बात भी नहीं चलती, मैं ईश्वर के बारे में विचार भी नहीं कर रही हूँ, मतलब कुछ नहीं चलता, पूरा ब्लैंक शून्य, ठीक है। एक एक घंटे तक शून्य में डूबी रहती थी, मुझे समय का पता नहीं चलता था, मुझे अपने होने का पता नहीं चलता था। इसी तरह की ध्यान की अवस्था में डूबे रहने का मेरा सबसे लंबा अनुभव साढ़े तीन घंटे का है। इन्हीं ध्यान के बीच में मुझे सिद्धियों का और कुंडलिनी जागरण का अनुभव हुआ था। अब यहाँ पे मैं आपको Ishwar Darshan वाले अनुभव के बारे में बता रही हूँ। ध्यान में मुझे कुछ याद नहीं रहता था कि मैं कहाँ गई, क्या की, समय का भी पता नहीं चलता था। मुझे याद नहीं कि मैं ब्लैक में कितनी बार और कब कब गई। दिन में किसी काम को करते हुए अचानक मुझे याद आ जाता था फ्लैशबैक में कि ध्यान में मैं क्या क्या की, क्या क्या अनुभव की थी, क्योंकि जिस वक्त मैं ध्यान कर रही हूँ उस वक्त कुछ याद नहीं रहता था, बाद में फ्लैशबैक में आता था। अचानक मुझे याद आता था कि मैं ध्यान में क्या क्या अनुभव की थी। सभी अनुभवों को शब्दों में बता पाना संभव नहीं हो पाता, लेकिन मैंने ये छोटी सी कोशिश की है। मुझे याद आया कि किसी दिन ध्यान में मैं कुछ ढूंढ रही थी, पता नहीं क्या, शायद अपना शरीर। ये वाली बात मैंने अपने चैनल में एक वीडियो है सूक्ष्म सूक्ष्म शरीर का भ्रमण, एस्ट्रल ट्रैवल वाला, उसमें भी ये बात मैंने बताई है कि मैं मेरा शरीर मैं ढूंढ रही थी, पता नहीं क्या, शायद अपना शरीर, लेकिन मुझे मेरा शरीर नहीं मिला। फिर मैंने एक बड़ा सा पत्थर देखा, मुझे लगा कि वह पत्थर मैं हूँ, लेकिन उस पत्थर में तो जान ही नहीं है। मैंने नदी किनारे रेत देखी, क्या मैं यह रेत हूँ? मैं इतनी छोटी हूँ, लगभग नगण्य। अगले पल मैंने खुद को पर्वत के किनारे पाया और अपना सिर ऊंचा किया जितना ऊंचा मैं कर सकती थी। क्या मैं यह पहाड़ हूँ, अचल, अडिग और ऊंचा? मैं इस पहाड़ के पत्थरों में निर्जीव रूप से विद्यमान हूँ और साथ ही मैं सजीव भी हूँ, क्योंकि इस पर्वत में विभिन्न प्रकार की वनस्पतियाँ, वृक्ष, जीव जंतु, नदियाँ भी मैं ही हूँ।
ब्लैक में जाने के बाद मुझे अमरत्व और सनातन का अर्थ समझ आया। तो फिर इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मनुष्य रूप में मैं कौन हूँ, मुझे कुछ मिला या नहीं, मेरी इच्छाएं क्या हैं, मैं एग्जिस्ट करती भी हूँ या नहीं। ऐसे लगा जैसे मैं एक दर्पण के अंदर जी रही थी। यह सारा संसार एक दर्पण के अंदर घटित हो रहा है और अब मैं दर्पण के बाहर आ गई हूँ। इसी के साथ मैं एक और बात बताना चाहती हूँ। जब मैं ब्लैक में गई थी ना, जब मैं एस्ट्रल ट्रैवल कर रही थी, तो मैंने बहुत सी लंबी चींटियों की कतार देखी जो एक दिशा में ऐसे चल रही थी। वो चींटियों की कतार जो है ना, वो हम सारे मनुष्यों का रूपक है। हम सब चींटियों की कतार में ना, जो एक चींटी है वो अपने आगे वाली चींटी को देखेगी और पीछे वाले को देखेगी। हम सब भी मनुष्य अपने आसपास के वही पंद्रह बीस लोगों को ही देखते हैं, ठीक है, जो खानदान में जो लोग हैं बस उसी को देखते हैं, और दो चार बाहर के लोग, कुछ मुट्ठी भर बाहर के लोग। चींटियों का जीवन ऐसा है कि बस सामने वाला और पीछे वाले को देख रहे हैं, बस मेरे को चलना है, कोई आ, विशाल पर्सपेक्टिव नहीं है, है ना, कोई आ, पूरे पूरे सत्य को हम टुकड़ों टुकड़ों में देखते हैं, आ, फैला कर या पूरी तरीके से नहीं देखते हैं। और हम सब बिल्कुल चींटी की तरह ही माइंडलेसली अपने लाइफ में हम बस बस चलते जा रहे हैं। जब से हम पैदा होते हैं ना, हमारी मृत्यु की यात्रा शुरू हो जाती है। जैसे ही हम पैदा हुए, हमारे ऑर्गन की भी उम्र होती है और हमारे शरीर में पल रहे बैक्टीरिया की भी उम्र होती है। वो सब अपने मृत्यु की ओर यात्रा कर रहे हैं। हम सब हम सब ये यात्रा कर रहे हैं। और हमको वो चींटियों की यात्रा जो है ना, वो कतार ऐसे जा रही है और अंत में वो किसी सागर में गिर जाएगी। चींटियाँ अंत में किसी सागर में गिर जाएंगी और अंत में हम मनुष्य भी मृत्यु को प्राप्त होंगे। लेकिन हम सामने वाली चींटी और पीछे वाली चींटी के ही जीवन में उझल सॉरी उलझ के रह जाते हैं। बस छोटी सी दुनिया हो जाती है हमारी, हम इसके बाहर सोच ही नहीं पाते हैं। और जब मैं वो देख रही थी ना वो, तो मैं मेरा साइज़ एकदम पृथ्वी के जितना बड़ा था, मैं फील कर रही थी एटलीस्ट, और वो चींटियाँ बहुत छोटी, अब साइज़ आप इमेजिन कर ही लो, वो चलते जा रही हैं। बस न कुछ भी नहीं है लाइफ में। अगर हम सजग नहीं हैं तो लाइफ में कुछ भी नहीं है। और हम इस तरीके की बेहोशी में ही उसी चींटियों की तरह ही जीवन जीते हैं। बस थोड़ा सा संसार, छोटा सा संसार में घुस के कुएं का मेढक बन के और बाकी सत्य को नकार देते हैं, बाकी संसारिक सत्य को, संसार के सत्य को, आंतरिक सत्य को नकार देते हैं। और हमको एक दिन मर जाना है। अध्यात्म में इसीलिए मृत्यु को परम सत्य कहा गया है, ठीक है। तो आगे मैं यहाँ पे पढ़ती हूँ कि ऐसा लगा जैसे मैं इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए, ऐसा लगा जैसे मैं दर्पण के अंदर जी रही थी। यह सारा संसार एक दर्पण के अंदर घटित हो रहा है। मतलब मेरा होना एग्जिस्ट नहीं करता, मैं नगण्य हूँ। मतलब मेरी इच्छाएं एग्जिस्ट नहीं करती, मेरी इच्छाओं का होना भी एग्जिस्ट नहीं करता, सब कुछ तो एक दिन खत्म हो ही जाना है। और हम इच्छा कर करके जो इतना तकलीफ झेल रहे हैं, अगर हम बस छोड़ दें ना तो अपने आप सारी चीज़ें घटित हो भी जाती हैं। देखिए अध्यात्म का ये कितना सुंदर प्रसाद है ये कि जिस पल आप छोड़ते हो ना अपनी इच्छाओं को, जिस पल आप शून्य हो जाते हो ना, उसी पल आपकी सारी इच्छाएं पूरी होने लग जाती हैं। आपने इच्छा नहीं की थी लेकिन वो पूरी होने लग जाती हैं। देखिए कितना सुंदर मीठा फल होता है यह अध्यात्म का। बहुत से लोगों को इसके बारे में नहीं पता। जब आप उस लेवल में पहुंचोगे ना, तब आपको ये सत्य पता चलता है, अरे पहले मैंने इसकी इच्छा की थी, अब जब मैं इच्छा नहीं कर रही हूँ तो ये मुझे बिना मांगे मिल रहा है। ऐसा मेरे साथ बहुत बार हुआ है, अक्सर होता है, होते ही रहता है। अब देखिए आगे, मैं हर पल समय के साथ चल रही हूँ, हमारा शरीर समय के साथ आगे बढ़ रहा है, बीत रही हूँ, घट रही हूँ, कुछ है जो निरंतर अपना स्वरूप बदल रहा है, मतलब कि ये शरीर अंत हो रहा है, लेकिन फिर भी मैं नियत, सतत, कांस्टेंट हूँ, जिसकी वैल्यू कभी चेंज नहीं होती, हमारी आत्मा। मैं सजीव हूँ, साकार हूँ, सकाम हूँ, मैं संसारी हूँ, मेरा शरीर। मैं साथ ही निर्जीव, निराकार, निष्काम और वैरागी हूँ, मेरी आत्मा। मैं सुंदर हूँ और मैं कुरूप भी हूँ, मैं मृदुभाषी हूँ और कटुभाषी भी हूँ। मैं माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक कुछ भी और सब कुछ हूँ। मैं एवरीथिंग, सॉरी, मैं एवरीथिंग हूँ और मैं नथिंग हूँ, मैं शून्य हूँ। और मुझे याद है कि किसी दिन मैंने ध्यान में कहा था, पिताजी मैं घर आ गई, क्योंकि मुझे ऐसा फील हुआ था कि इतना घूमने के बाद मैं फाइनली मैं अपने जहाँ पे मुझे होना चाहिए था मैं वहाँ पे पहुँच गई थी। और ऐसा फीलिंग होने के साथ मैंने ये भी मेरी अंदर फीलिंग आई कि बस हो गया, अब मुझे आप अपने साथ में ले चलो, ठीक है। इसके बारे में भी मैंने सूक्ष्म शरीर का भ्रमण करने में कितना समय लगता है इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाया था। उस उसमें लास्ट लास्ट में मैंने बोला था कि जब मुझे Ishwar Darshan हुआ था तो मुझे ये फीलिंग आई कि ये मेरे लिए कुछ भी बाकी नहीं रह गया है जानने के लिए, जो भी अचीव करना था वो मैं कर चुकी हूँ, मुझे आप अपने साथ में ले चलो। पर उसके बाद क्या <laughs> हुआ कुछ याद नहीं है, और दो चार दिन तक मैं एकदम डिसकनेक्टेड टाइप का फील कर रही थी, ब्लैंक फील कर रही थी। और मुझे लगा कि भगवान ने मेरे को अपने साथ ले जाने के लिए मना कर दिया, आ, मैं डिज़र्व नहीं करती कि भगवान मुझे अपने साथ लेके चले जाएँ। दो चार दिन तक मैं ऐसी ब्लैंक फील कर रही थी। तो ये जो कहानी है, जो मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपको शेयर कर रही हूँ ना, ये सारी चीज़ें जो है दिमाग की मैं आपको नहीं दिखा सकती। एक व्यक्ति, एक साधक ही अनुभव करेगा, अलग-अलग तरीके से अनुभव करेगा, ठीक है। आपका जीवन जैसा रहेगा ना, आपकी तपस्या भी उसी प्रकार से होगी। और आप, आप चाहे जिसकी भी भक्ति करना चाहें, आप गणेश जी की, माता रानी की, हनुमान जी की, आप जिसकी भी भक्ति करना चाहें आप भक्ति करिए, क्योंकि अंत में जो ज्ञान है ना, जो, जो शून्य का ज्ञान है ना, वो आपको अंत में सबका एक ही मिलेगा, ठीक है। क्योंकि ईश्वर जो है ना, जब आप दर्शन करोगे ईश्वर, तभी आपको पता चलेगा कि जो मूर्ति है वो ईश्वर नहीं है, ठीक है। आप ईश्वर जब दर्शन करोगे ना, तो जो शरीर आपको दिखेगा वो आपकी कल्पना के कारण दिखेगा, क्योंकि आपने जैसी कल्पना ईश्वर की की होती है वैसे रूप में वो आपको दर्शन देंगे। लेकिन दर्शन देने के बाद आपको समझ में आता है कि भगवान जो है, शिव हो चाहे जिसका भी आप दर्शन कर रहे हैं, जिस भी भगवान का आप दर्शन कर रहे हैं, वो शरीर नहीं है, वो चेतना नहीं है, वो जीवात्मा नहीं है, वो मूर्ति नहीं है, मिट्टी की, कांस्य की, सोने की, वो कोई मूर्ति नहीं है, पत्थर वत्थर की नहीं, वो सब मूर्ति नहीं है, प्योरली ज्ञान है, ज्ञान, प्रकाश भी नहीं बोलूँगी मैं उनको, ज्ञान, ओनली ज्ञान। शिव सत्य है, वो सत्य जो है वही ज्ञान है, ओनली ज्ञान, और कोई व्याख्या हो ही नहीं सकती। तो भगवान जो है ना वो ज्ञान है, और ज्ञान मिलने के बाद ही आपको जीवन में जो चाहिए, जो नथिंगनेस है, या हम इसको ऐसे बोलूं, जो नथिंगनेस है वो जानने के बाद Ishwar Darshan होगा। इस ज्ञान के बाद ही आप एवरीथिंग को पा सकते हो।
ठीक है, तो बहुत वीडियो में मैं आपको वरदान प्राप्ति के लिए भी आप साधना करो ऐसी प्रेरणा देती रहती हूँ कि अगर आपको धन की इच्छा है, आपको सुंदर स्त्री की इच्छा है, आपको अच्छी नौकरी की इच्छा है, आपको संतान की इच्छा है, चाहे जो भी इच्छा आपके मन में हो, उस इच्छा की प्राप्ति के लिए ही सही ध्या-, ध्यान करिए, तपस्या करिए, ईश्वर को पुकारिए, दिन रात उनसे बात कीजिए, है ना। इसी बहाने से आप उनकी तरफ जाएंगे और तपस्या करेंगे और जब उनके पास पहुँचेंगे ना तो आपकी इच्छाएं अपने आप खत्म हो जाएंगी। और एक बहुत ही, अम, कैसा कैसा बहुत सुंदर, बहुत सुंदर बात है जो मैं आपको बताना चाहती हूँ। आप जब ज्ञान प्राप्त करते हो ना, तभी आपको यह एहसास होता है कि ज्ञान ही वरदान है। ठीक है, ज्ञान ही वरदान है। अगर आप अच्छी नौकरी के लिए वरदान प्राप्त, अच्छी नौकरी की वरदान प्राप्ति के लिए अगर आप तपस्या करते हो और तपस्या के बाद आपको अच्छी नौकरी मिल भी जाती है, तो भी आपके मन की स्थिति में परिवर्तन नहीं आता है। और जब आप ज्ञान प्राप्त करते हो तो हमेशा हमेशा के लिए मन की स्थिति में परिवर्तन आता है। मन की स्थिति जब परिवर्तित होती है तभी जाके आप संपूर्ण रूप से सुखी हो पाते हो, तभी जाके आप संतोष कर पाते हो। ठीक है, तो आई होप आपने जो बात की थी कि किसे परमात्मा की प्राप्ति हो रही है, आई होप आपको प्रेरणा मिले परमात्मा की प्राप्ति के लिए और इस वीडियो को सुनने वाले सभी लोगों को प्रेरणा मिले, ऐसा मैं होप कर रही हूँ। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।